Hello students, today we will see about Uttar Pradesh. Uttar Pradesh is a state of Northern India, यानि इंडिया में देखेंगे तो इसका direction क्या है? North है. It is divided into 18 administrative divisions and 75 districts. तो UP में कितने district है? 75 districts है और इसमें 18 प्रसासनिक divisions है. It is the most populous state in India. सबसे ज़्यादा अगर हम population की बात करें, number of people की बात करें, तो वो UP में ही है. The capital city is Lakhnau. यहां की जो राजधानी है, वो क्या है? Lakhnau है, capital city Lakhnau है. Major rivers are Ganga, Yamuna, Gomti and Saru. Because of these rivers, the soil of UP is very fertile, जिसकी वज़े से यहां agriculture के लिए यह काफी अच्छी जमीन मानी जाती है. यहां की स्वाइल काफी अच्छी मानी जाती है. On 9 November 2000, a new state उत्रांचल, now called, उत्राखंड, was called from UP. तो 9 November 2000 में यहां से एक new state, जो Himalayan वाला reason था, जो Himalaya का reason था, वो यहां से अलग करके एक नया state बना दिये गिया, जिसको हम आज की टाइम पर क्या बोलते हैं, उत्राखंड बोलते हैं. चलिए अब UP की population की बात कर लेते हैं. population की अगर बात करें, तो हमारे इंडिया में population counting जो होती है, वो every 10 years में होती है. पिछला जो था, वो 2011 में हुआ था, now जो होगा, वो 2021 में होगा. टोटल population की बात करते हैं, तो वो है 19.98 करोर in UP. टोटल male population is 10.45 करोर and the total female population in UP is 9.53 करोर. यानि 19.98 करोर में से 10.45 करोर male population है और 9.53 करोर जो है, वो female population है. तो आप सीधा देख सकते हैं कि females का जो number है females का, वो कम है in comparison to males. टोटल एरिया की बात करते हैं, तो टोटल एरिया है 2.40 lakh square की मी and number of district 75 है या आपको पता ही है. तो एरिया के according जो हमारा UP है पूरे इंडिया में 4th rank पर आता है. The most populated district in UP is प्रयागराज, least populated district is महोबा and the most populated city की अगर बात करें, it is the capital of UP that is Lucknow. Maximum literacy rate की बात करें किस district में है तो वो गौतम बुद्धनगर में है 80.12%. It means गौतम बुद्धनगर की जो भी population है उसके 80.12% लोग जो हैं, वो literate हैं, वो पढ़े लिखे हैं, वो educated हैं. Minimum literacy rate की बात करें, वो किस district में है UP में, वो है श्रावस्ती में 46.74% यानि कि यहाँ पर जो भी population है श्रावस्ती की उसके सिर्फ 46.74% ही लोग पढ़े लिखे हैं, educated हैं. It means कि यहाँ की जो literacy rate है, वो सबसे कम हैं और सबसे ज़्यादा कहाँ है, गौतम बुद्धनगर यानि कि जो आपका नौड़ा वाला reason आता है, वो. Sex ratio in UP is 912 ratio 1000, यानि कि हर 1000 पुरुष पर 912 महिलाएं हैं, अब बात करते हैं कुछ special symbols की, तो emblem का picture आप देख पा रहे हो, next is animal की बात करें तो swamp deer है, bird है, सारस crane, flower है जो वो है, palace और tree क्या है, अशो का है. Last बात करते हैं, state का dance क्या है, वो है कत्थक और state का sport क्या है, वो है hockey. So these are some state symbols of UP, यानि उत्तर प्रदेश के कुछ important state symbols हैं, अब हम मिलेंगे next video में, तब तब के लिए, bye bye, thank you. झाल, तो जाए थाय झाल, अग हम एまだगगे हैं, बास्तर प्रदों प्रड़र का में की तका बड़ाई फर ए तक मीफाने कह रखियों है, ए रिजरों बागेगे, mid-पार देका है, एख दो झाल, कुछ